प्रेंट्स हर कोई गोरी तोचा पाना चाहते हैं और इसके लिए तमाम तरह की उपाये को अपनाते हैं लेकिन उन्हें उतना अच्छा रेजल तो नहीं मिल पाता है जितना अच्छा रेजल वो चाहते हैं पर फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक खास रेमेडी जो ना केबल आपके तोचा के रंग को निखा रहेगा बलकि आपके स्कीन के सब भी प्रोब्लेम्स को एक केक करके दूर भी करेगा फ्रेंट्स ये जो रेवेड़ी है खास करके स्कीन के डार्सपर्ट यानि की काला पन है उसे दूर करने के लिए बहुत ईफेक्टिव है अगर आप चाहते हैं आपके स्कीन बहुत गोरी बहुत निकरी बन जाए साथ ईसाथ आपके स्कीन पर कोई भी दाग धबा पिग्मेंटेशन संक्या ना हो तो ज़रूर आप इस फेस प्या को ट्राइ करके देखिए आप देखेंगे आपके स्कीन कुछी दिनों में बिल्कुल सिसे की तरह चमकेगा अब देख लेते हैं इस फ्या को बनाना कैसे हैं तो इसके लिए फ्रेंश हम ले लेंगे डो चमच अलुक्ता रॉस और इसमें ले लिजे जै दो चमच टोमाइटो जूस और फ्रेंश इसमें ले लिजे आधा चमच एलोबेरा जեռ। अगर आपके पास प्लांट के एलोवेरा जेल है तो आप भी ले सकते हैं और इसमें ले लिजे दो चमस कच्चा दूद्यानी की रौ मिल्की इन जारे चीजों को आच्छे से मीश कर लिजे आप चाहें तो इस मीश्चर को एसे ही एक कटन के हेल्प से आपके चेहरे पर लगा सकते हैं और कुछ देर के रख सकते हैं या आप इसे लगा कर रात भर भीला रख सकते हैं और सुबह दो सकते हैं या आप इसे आइस क्यू बना कर भी यूज कर सकते हैं नहीं तो आप चाहें तो इसे एक चमचा मच गेहूं का आटा मीश कर लिजे और ये फेस प्याक के तर प्रिचुरल एसीड जो हुता है जो हमारे चेहरे से पिगमेंटेशन, डार्च स्पोर्ट, ट्यानिंग को इजीली रिमूब कर देता है और हमारे स्कीन को गोरा बनाता है और स्कीन के रंग को निखरने के लिए कच्चा दूद भी बहुत ही कारिगर हुए तो आप इसके को और कर 10-15 मिनिट के लिए चेहरे पर रखे और 10-15 मिनिट के बाद गिली हतों में थोड़ी सी पानी लेकर इसतरह से धिरे-धिरे स्क्राब क 문रें इस तरह से मसाज करने से आपके स्कीन पर सारे डेट स्कीनन निकल जाएंगे आपको अलग से स्क्राबिंग करनी नहीं पड तरह इस सजवे невित का रिधिन कि लिबुकर अजय की च्प रजगास्टार इबूकर तsea रह mention अर गाममीन of civilisation अ सहभे म इनी addict अ जहें SPEAK अलग का llam अलग मत एक उलग वड़ कर छोन हमे एंदा effective